कि नमस्कार दोस्तों आपका बहुत स्वागत है अमारी यूटीब चैनल सेल्फ मेडिकोई तो आज हम लोग सोचे कि आज हम लोग कुछ और्गनान ओफ मेडिसीन पे वीडियो बनाएं क्योंकि हुमें बेती का बेकपॉर्ण और्गनान ओफ मेडिसीन को बोला जाता बोला जाता है कि अगर आप और्गनान को अच्छे से नहीं पढ़िए तो आप मेंपर्थि का प्रैक्टिस से नहीं करपाईएगा तो हम लोग आज से और्गनान ओफ मेडिसीन पे वीडियो बनाने के लिए इसको दो पार्ट में बाट दी है क्या कि पहले पार्ट में लोग पढ़ेगे हैं कि जिसमें Biographies on Panyman पढ़ेगे हैं कि होमें पेती का डिस्कवरी कैसे हुआ ठीक है ठीक है होमें पेती का कहां कां बिरोध हुआ है हुमें पैती जो है वर कैसे करता है ठीक है हमें पेती का कारडिनल प्रिंस्पल्स क्या है और अप्रिश्म पढ़ेंगे यानि कि जो इसके बेसिक चीज ठीक है एक तो पार्ट वोग पढ़ेंगे मतलब उसका विडियो भी डेरी बेसिज पर आता रहेगा ठीक है और एक तरफ आपका हिस्ट्री पर आता रहे हुए पर ठीक है और एक प्रिश्म ही केबर पढ़ेंगे और दूसरा स्रीच पढ़ेंगे इसमें अगल बगल देखेंगे कि कैसे आया है इसका डिसकवरी कैसे हुआ ठीक है तो चलिए आज हम लोग और मेडिसीन को शुरू करते हैं यह आपके पहले तो है कि यह आपके एक्जामनेशन पॉइंट से बहुत जरूरी चीज है ठीक है और दूसरा है कि जब आप प्रैक्टिस करेंगे मेडिसीन का जब आप एज़े डॉक्टर कल फिल्ड में आईएगा तो आपका मेडिसीन देने के पीछे फिलोसफी क्या है ठीक है तो यानि कि मेडिसीन देने के पीछे का जो फिलोसफी है वह हमदो पाँअ में पढ़ते हैं ठीक Нकी हमतुर मनें पढ़िक है लिकेन रिखा थे प्रोपर रिमेडेई अम लोग आरगाँ में पढहें है ऑ्लिखा क्मरें पर्णेशे हैं तिक हम कैसि का क्लासीफीफिकेशन करें वहीं डिजिस कौन से किंगडम में आ रहा है सोरा सिप्री साइको से ठीक है और भी बहुत सारे चीज़ेश हैं जिसको कि हम लोग धीरे-धीरे करके और दूसरे तरफ हम लोग हिस्ट्री देखें ठीक है तो यह हमारा हिस्ट्री पार्ट के चले वीडियो है और मतलब जो भी था हम से याज़ा और आपको क्यों सच कर एक हांँ ऑपलाना चाहिए तो आप लोग लोग इस्टेश्राइम पर फॉलो भी कर सकते हैं तो चलिए जून करते हैं तो दो हम लोग हनी मेर का अमें बायोग्राफी देखेंगे कि मतलब छोटा सा पाइग्राफी देखेंगे जन्रल जन्रल चीज चिंग का में कैसे यह ठीक है बेसिक चीज़ भायोग्राफी ऑप इस अर्षे ते ढूरे तोड़े हम लोगा अफाक का बैउग्राफी देखेंगे तो हनीमेंस आपका फूल नाम क्या था? पॉइंट बाज़े दम देखेंगे, ठीक है? इनका फूल नाम क्या था? क्रिस्चन फ्रेडरिक सेमुल हनीमें ठीक है? तो ड्रॉक्टर हमेंस का फूल नाम क्या था? क्रिस्चन फ्रेडरिक सेमुल हनीमें और हाँ, अगर आप लोको नोट्स भी चाहिए होगा, तो आप लोग को इंस्टाग्राम पर मेसेज कर सकते हैं निचे थे अब इस्टाग्राम पर मेसेज की चाहिए, तो हम लोग आपको नोट्स भी प्रोवाइड करा देंगे, सारे सब्सक्राइब का, और इनका डेट ओफ बर्थ क्या था, डियो भी इनका था, 10 अप्रेल, 1755, 10 अप्रेल को हम लोग, वर्ल्ड होमेप्रेशी डे भी मलाते हैं, ठीक है, तो इनका डेट ओफ बर्थ कब था, 10 अप्रेल, 1755, हुआ कहा था, प्लेस कहा पर था, भाई, प्लेस ऑफ बर्थ, ठीक है था, एट मिसोन, इन सेक्सोनी, अफ जर्मनी, ठीक है, जर्मनी देश है, सबको पता है, तो जर्मनी देश के सेक्सोनी सहर के एक मिशन, मिशन मतलब गाउप मिशन बोला जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ के गाउप में, जर्मनी के सेक्सोनी सहर के गाउप में इनका जन हुआ था, ठीक है, का 10th अप्रिल, 1755, और क्या थे, he was the third children of the family, ठीक है, यहनि अपने परिवार के के में बच्चा थे, तीसरा बच्चा थे, he was the third child of his family, ठीक है, और only male child, he was the third child of a family, and only male child, ठीक है, यानि अपने माता पिता के तीसरी संता थे, और एकलोते बेटे थे अपने घर में, ठीक है, और सारीट की घर में क्या थे, बेटियां ही थी, इनके पिता जी का क्या नाम था भाई, इनके फादर्स का नेम था, Christian Godfired Honeyman, Christian Godfired Honeyman, ठीक है, और इनके पापा करते क्या थे, he was, पॉर्सिलीन पैंटर, आनि जो पॉर्सिलीन का बर्तन बंता था था न, अब फेंटिंग करते थे, ठीक है, पॉरसलिन मतला钟 चीनी मिट्री का जो बरतन होता था उस पर पेंटिंग करते थे कलाकारी करते थे तो उसे कहा थे पॉरसलिन इनके पेंटर्स गव यानि कि इनका जो भचमान था बहुत गरीबी से गुझरात था ठीक है और इनकी मदर्स का कया नाम था जोहाना कि इनकी मदर्स का नेम था जोहाना कृष्चियाना कि इनकी मदर्स का कहना नम था जोहाना क्रिष्चियाना ठीक है इन्होंने दो साधिक की थी ठीक है इनकी मेरेड देखा जाए तो इन्होंने दो मेरेज किया था फर्स्ट दो मेरेज था इनका फर्स्ट दो मेरेज था उनमें इसका कब किये थी 17 नमंबर 1782 मेरी पहला साधि किये थे और इनकी वाइप इनसे 9 यार यंगर थी ठीक है नौ साल के इनसे छोटी थी जो वाइप हुआज नाइन इयर्स यंगर ठीक है नेम क्या था उनका जोहाना लियो पोल्डाइन एनरीट कुचिलर हैंडी थे कुचिलर ठीक है इनका वाइप का जोहाना लियो पेड ने हैंडी थे कुचिलर ठीक है फॉर्स्ट वाइप से इनको टोटल 11 चिल्रेन हुआ था और इनकी फॉर्स्ट वाइप का देत कब हो गया था 31st March 1830 31st March 1830 में इनकी फॉर्स्ट वाइप का निधन हो गया थीक है उसके बाद चार साल तक इनकी जो बेटी थी वही इनका खयाल रखते उसके बाद चार साल के बाद इनको ने सकेंड मेरेज कर लिया कब सकेंड मेरेज और ने कब किया तो एट अप अक्टूबर 1834 ठीक है एट अक्टूबर 1834 को इनके पास एक रॉयल फैमिली के आर्टीस्ट है पोईट्रेश थी जिनका नाम क्या था मेरी मेलानी डी हार्वेरी ठीक है यानिके मेरी मेलानी डी हार्वेरी ठीक है मेरी मेलानी डी हार्वेरी से फिर्स्ट पारी एट अक्टूबर 1834 में मिलें और इनके पास थी चुकी स्कीन का अपना इलाज कराने के लिए आए वी थी तो इस पोट्रेश को थो थे ना डॉक्टर हनीमेन बहुत ही पसंद आ इनका बैक्तित्तु इनको बहुत जाते प्रभावित कर गया और असी साल के उमर में हनीमेन दूसरी साथी किये ठीक है कब किये तो फर्स्ट जैन्वरी 1835 को इन मेरेज कर लिए ठीक है तो मेरेज के समय डॉक्टर हनीमेन को उमर कितना हो रहा था पर हमनों अलग अलग सेगमेंट में अलग में देखेंगे जैसे आगरे वीडियो में इनके एजुकेशन के बारे में पढ़ेंगे फिर इनका प्रफेस्नल लाइब कैसा रहा वो पढ़ेंगे आगे ठीक है धिरे दरे सेगमेंट्स में इसको पढ़ते गांगे तो झाल